देखिए बीजगणित के ये आठ सूत्र हैं फर्स्ट राउंड में। हाँ, मैं दो राउंड में इसे सीखेंगे और सारे सूत्र को सीख लेंगे, आप बड़ी तेजी के साथ सीख लेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि इस सूत्र को अगर आपको दोस्तों को, अगर आप चाहते हैं कि आपके दोस्त भी सीखें, तो आप बड़े आराम से जो है उन्हें जो है आप ये कर सकते हैं, क्या कहते हैं, उन्हें बता सकते हैं। उन्हें यहाँ पर जैसे मैं दिखा रहा हूँ कि आप यहाँ पर आपका ये है व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप से इस पेज को आप दूसरों के पास भेज सकते हैं, वो भी सीख सकते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहला जो हमें कहना है, इसे सीखने के लिए देखिए ये फ्लैश कार्ड है, अभी हम इसकी इस्तेमाल करेंगे। ये फ्लैश कार्ड है और यहाँ पर टेस्ट है। ये दोनों के इस्तेमाल से जो फटाफट हम सीख लेंगे, जो चीज़ सीखने में हमें बहुत देर लगता है, Trick इसका वही है कि सबसे ज़्यादा वैज्ञानिक विधि। और इस साइट पर कहाँ से कैसे पहुँचेंगे, तो देखिए डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया गया है, ठीक है ना। क्या बोला गया है, डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया गया है, ये देखिए। तो मतलब क्या है कि इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन पे ये लिंक दिया गया है, जिस लिंक को आप क्लिक करेंगे तो इस पेज पर जो है आप ऑटोमेटिक पहुंच जाएंगे, ठीक है। चलिए अब हम इसको कैसे सीखते हैं उस पर आते हैं, अगले दो मिनट में सीखते हैं। तो पहला देखिए यहाँ पे आठ फार्मूला है। ए प्लस बी स्क्वायर बराबर क्या हुआ, ए प्लस बी स्क्वायर बराबर है A square plus B square plus two A B, ठीक है ना। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आप देखिए इसे, ठीक है। दूसरा ए, देखिए ये A plus B whole square, ठीक है, A plus B whole square यहाँ भी है। और दूसरा फार्मूला देखिए ए प्लस बी स्क्वायर बराबर A plus B A plus B, ठीक है। फिर अब A minus B whole square, ठीक है, तो A square plus B square minus two A B. अब देखिए A square minus B square, ये भी फार्मूला, तो A plus B into A minus B. अब देखिए ए प्लस बी स्क्वायर एक नंबर में भी था, दो नंबर में भी था, अब देखिए पांच नंबर में भी वही आया, A plus B whole square, लेकिन इसको किसके फॉर्म में डालना है, ए माइनस बी हो, A minus B whole square. तो इसमें क्या होता है, प्लस फोर ए बी हो जाता है, ठीक है ना। अब देखिए A minus B whole square तीन नंबर में भी था, अब A minus B whole square छह नंबर में भी है। यहां पे जैसे देखिए प्लस फोर ए बी था, यहां देखिए ए माइनस बी स्क्वायर था, यहां ए प्लस बी स्क्वायर था, यहां पर देखिए प्लस फोर ए बी है, यहां माइनस फोर ए बी है। ये थोड़ा सा आप ध्यान दे दीजिए। फिर क्या होता है कि हम इसको जैसे फ्लैश कार्ड इस्तेमाल करेंगे आपके दिमाग में बैठ जाएगा। अब देखिए एक आ गया, देखिए ए चार नंबर में ए चार नंबर नहीं, पांच, सात नंबर आता है, देखो A square plus B square, आठ नंबर भी A plus A square plus B square. लेकिन एक चीज ध्यान देखो, A square plus B square का दो फॉर्मूला है। एक मेरा है कि ए माइनस बी स्क्वायर से अगर हमको जाना है तो प्लस टू ए बी करना है, और A square plus B square अगर A plus B whole square से जाना है, देखो अंतर क्या है, इसमें प्लस है इसमें माइनस है, तो ये माइनस टू ए बी से होगा। हो गया ना, बस इतना ही था। किसी भी वीडियो में देखेंगे यही समझाया जाता है। हो गया। अब हमें इसे जो है सबसे पहला जो जरूरत है अब मुझे वो क्या है कि हम देखिए नीचे जो है ये आपका फ्लैश कार्ड है। अब देखो A, A, A plus B whole square मुझे तो पता है इसका क्या होता है, A square plus B square plus two A B. चलो मिला लेते हैं। देखो A square plus B square plus two A B. अब सवाल उठता है, देखो यहाँ पे दिया हुआ है ना A square plus B square plus two A B. अब सवाल उठता है कि अगर मुझे किसी कारण से नहीं होता है तो फिर मैं बैक जाऊंगा, फिर बोलूंगा A plus B whole square बराबर क्या होता है, फिर मुजबानी बोलूंगा, ऐसे बोल के A square plus B square plus two A, बिना देखे बोलना है, हाँ? इस तरह करके आपको याद करना है, मैं दिखाए हुए जा रहा हूं। अब नेक्स्ट जो है दूसरा जो है ए प्लस बी गुना A plus B, A plus B Guna A plus B बराबर A plus B whole square होता है। तो देखो यहां पे है। फिर हम नेक्स्ट में आते हैं, बोलता है A plus B into A minus B. देखो यहां प्लस है, यहां देखो क्या है, यहां प्लस है, यहां पर माइनस है, देखो यहां प्लस है, यहां माइनस है, ठीक है। तो ऐसे में क्या होगा, ए प्लस बी गुना ए माइनस बी बराबर क्या होता है, A square minus B square, ठीक है। देखो ये A square minus B square हो गया। फिर हम आते हैं A minus B whole square बराबर क्या होता है, देखो A plus B whole square बराबर क्या होता था, A square plus B square plus two A B. यहां पर क्या है, A minus B whole square बराबर क्या होगा, हम देख लेते हैं, A square plus B square minus two A B. अंतर कहाँ आया, देखो यहां पर ये minus, A plus B whole square में प्लस होता था, A minus B whole square में माइनस होता है, ठीक है। ये हमें खाली याद रखना है। अब हम नेक्स्ट में आते हैं, बोलता है A plus B whole square A minus B whole square के फॉर्म में बताइए, ठीक है ना। तो A plus B whole square बराबर क्या होगा, A minus B whole square. देखो ये माइनस है तो यहां पर क्या होगा, प्लस फोर ए बी होगा। देखो A minus B whole square तो यहां पर क्या हो गया, प्लस फोर ए बी। अब देखो यहां पे एक्सप्लेनेशन भी दिया है, क्या है A plus B whole square बराबर क्या लिखा गया है, एक्सप्लेनेशन क्या है, A minus B whole square plus four A B, ठीक है ना। बराबर देखो क्या है, A minus B whole square जो है इसको हमने खोल दिया गया है, A minus B whole square बराबर क्या होगा, A square plus B square minus two A B, और यहाँ लाल में क्या है फोर ए बी, तो minus two A B plus four A B, minus छोटा है प्लस बड़ा है, चार से दो गया दो, तो A square plus B square plus two A B, ठीक है ना। अब जहां A square plus B square plus two A B हो गया, देख रहे हो ना यहां पर जो है ये बराबर क्या हो गया, ये बराबर A plus B whole square का फॉर्मूला हो गया, ठीक है ना। तो आशा करता हूं ये समझ गए होंगे। तो देखो ये जो तरीका है ना, मैं वीडियो में क्या बता रहा हूं, वीडियो में बता रहा हूं कि फ्लैश कार्ड से आप कैसे सीखेंगे और ये मटेरियल कहां मिलेगा उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे गया है। तो आशा करता हूं कि उसको समझ गए होंगे। अब देखिए ये जैसे ही आप सीख लेते हैं, ठीक है ना, जैसे ही आप सीख लेते हैं उसके बाद देखिए यहां पर जो है आपका फॉर्मूला आ जाता है। अब a plus B whole square बराबर क्या है, अब मुझे तो पता है, देखो भाई A square plus B square plus two A B, ये इसका आंसर है, ठीक है ना। तो इसको मैंने क्लिक कर दिया, देखो अब बोलता है A plus B into A minus B, तो ए प्लस बी है, ए माइनस बी है, तो A square minus B square होता है। तो देखो A square minus B square ये है, तो हमने ये दे दिया। तो इस तरह करके जो है हम इसके, इसको दे सकते हैं, क्या कहते हैं, आ, आपके जो, हम्म, क्या कहते हैं टेस्ट को देख के हम सीख सकते हैं। मैं चूंकि आठ है टेस्ट दूंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, इसके लिए मैं अब टेस्ट नहीं दे रहा हूं, अब इसको यहीं पे मैं बंद कर रहा हूं। तो मेरा कहने का मतलब है कि आपने, आपने ज़रूर समझा है कि बीजगणित के सूत्र को अगर हमें सीखना है तो अभी हमने जो बीजगणित का सूत्र दिया हुआ है वो केवल आठ दिया, जबकि बीजगणित के सूत्र टोटल जो हैं आपके बाईस होते हैं। अगर सारा कुछ लेना है तो ये आठ सीखने के इसी के पेज के नीचे आपको दूसरा आठ कल मिलेगा, फिर बाद बाकी का मिल जाएगा। तो मतलब अगर इस तरह से आप सीख लेते हैं, क्या किससे बोलते हैं आप, फ्लैश कार्ड से, फिर आप टेस्ट देते हैं, और एक बार अगर इस टोटल फॉर्मूला पर आपका पकड़ बन जाता है, आप समझ जाएंगे कि बीजगणित का चालीस प्रतिशत आप ऐसे ही कर लेते हैं। इस चीज को समझिए। तो जो भी स्टूडेंट सीरियस है वो जरूर डिस्क्रिप्शन पे जो इसका दिया हुआ है लिंक, वहां से इस पेज पर जाए और अपनी तैयारी शुरू करे। साथ ही साथ मैं एक चीज को बताना जरूर चाहूंगा, पहले भी देखा था, देखिए जिनका जो है जो ब्राउज़र है, क्रोम ब्राउज़र है, वो क्या कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएगा ऐड टू होम स्क्रीन, मतलब जैसे ही वो पेज आता है ऐड टू होम स्क्रीन में रख देते हैं इसको ऐड करके, तो ये पेज जो है ऑटोमेटिक, पहले वीडियो में भी दिखाया था आपके, इसमें आके ये देखिए यहाँ पे अलजेब्रा करके आ गया है, तो आपके होम स्क्रीन में आ जाता है, ठीक है ना। तो जैसे ही आपके होम, ये देखिए होम स्क्रीन में ये अलजेब्रा करके आ गया है, तो मतलब आपको ये फिर ढूंढना नहीं पड़ता है। तो फार्मूला करके मैं एक पेज बना रहा हूं जिसके अंदर मैं अलजेब्रा सारा जितने भी सूत्र हैं सारे सूत्र आप याद कर पाएंगे, ये व्यवस्था मैं कर पा रहा हूं, कर रहा हूं। तो आशा करता हूं कि आप लोगों ने समझा है। जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है या बेल बटन नहीं दबाया है, उन सबसे मेरी गुजारिश है कि ज़रूर करें, जिससे कि मैं वीडियो आप तक पहुंचाता रहूं। आपने समय दिया इसलिए आप सभी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद।